Good morning and welcome again students. I am Geeta Negi, your math teacher. तो आज हम, आज डेट कितनी है? Twenty five May two thousand twenty. तो ठीक हो गया। तो क्लास फोर्थ के हम मैथ पढ़ेंगे आज, chapter nine halves and quarters. ठीक हो गया। तो इसकी जो एक्सरसाइज आपको मिली थी, होमवर्क में मिला था ना, तो उसी को आज हम सॉल्व करेंगे। ठीक हो गया। अब फर्स्ट है draw different shapes using these rectangles and rectangle, one such shape is shown here. अब आपको क्या दिया गया था, एक रेक्टेंगल दिया गया था, उसका क्या करना था आपने, उसको कट करके इस तरीके से शेप्स बनाने थे अलग अलग। ठीक हो गया, रेक्टेंगल को कट करके। अब हमने क्या किया, टू कलर भी अलग अलग करने थे उसमें, तो हमने एक तो एक पार्ट उसका ऐसे बना लिया, एक पार्ट उसको ऐसे बना लिया, और यहाँ भी हमने क्या कर दिया, इस तरीके से कट करके इस तरीके से बना दिया। तो आपको भी इसी तरीके से करना है। ठीक है। In how many different ways can you cut a rectangle into half. अब आपको क्या करना है, रेक्टेंगल को और अलग डिफरेंट तरीके से हमें रेक्टेंगल को हाफ करना है। ठीक हो गया। और उसके पार्ट क्या होने चाहिए, दोनों इक्वल होने चाहिए। ठीक है। ड्रॉ फाइव डिफरेंट वेज। अब आपको फाइव रेक्टेंगल दिए गए थे, आपको क्या करना था, इन्हें फाइव अलग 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 वे के से आपको कट करना था। तो हमने क्या किया, फर्स्ट में हमने फर्स्ट में हमने ये कर दिया, सेकंड में हमने इस तरीके से कट किया, थर्ड में हमने इस तरीके से कट कर दिया, एंड इसमें इस तरीके से किया, तो इस तरीके से। एंड देख रहे होंगे आप हमारे ये क्या है, से इनके वो सारे इक्वल हैं, हमने कोई छोटा बड़ा ये ऐसे नहीं कर रखा है, तो सारे क्या हैं, इक्वल हैं। ठीक हो गया, इस तरीके से। अब इस तरीके से नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है हमारा, in how many different ways can you cut a rectangle into four equal parts. अब आपको क्या करना है, अभी तो आपको क्या करने थे, सिर्फ टू इक्वल पार्ट्स बनाने थे। अब आपको क्या करना है, फोर इक्वल पार्ट्स में कट करना है रेक्टेंगल को। ठीक है, और सारे क्या होने चाहिए आपके, डिफरेंट वेज होनी चाहिए। ठीक हो गया, ड्रॉ डिफरेंट वेज। अब आपको draw five different way, five different अलग अलग तरीके से आपको इसको कट करना है। ठीक हो गया, और सारे क्या होने चाहिए, इक्वल पार्ट्स होने चाहिए। देख रहे होंगे आप, फर्स्ट में हमने क्या कर रखा है, फर्स्ट में हमने ये ये इस तरीके से लाइन दे दी है, और सेकंड में हमने क्या किया, ये, बट सब क्या है, ये देख रहे होंगे आप, सारे पार्ट्स क्या हैं, इक्वल लग रहे हैं ना। इस रेक्टेंगल में ये सारे पार्ट क्या हैं, इक्वल हैं, इसमें भी इक्वल है, ये देख रहे होंगे आप, सब इक्वल है, और इसमें भी इस तरीके से हमने इस तरीके से कर दिया। तो हमारे one two three four, four parts हो गए और सारे क्या हैं, इक्वल हैं। इस तरीके से हमने इसमें क्या किया, पहले एक लाइन बीस की बराबर की कर दी, फिर उसके से हमने इसका आधा कर दिया, इसका आधा कर दिया, तो सारे क्या हो गए हमारे फोर पार्ट्स हो गए, और फोर के फोर पार्ट्स क्या हैं, इक्वल हैं। इसी तरीके से आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ भी हमने बीच में एक सेंटर में लाइन दे दी, फिर यहाँ से कट किया, यहाँ से किया, तो हमारे कितने पार्ट्स बन गए, वन टू थ्री फोर, तो फोर इक्वल पार्ट्स हमारे बन गए हैं। तो इस तरीके से आपको करना है, ठीक हो गया। इस तरीके अगर आपको इसके अलावा भी कोई और अगर डिफरेंट वेज आते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, बट वो क्या होने चाहिए, सारे इक्वल होने चाहिए, ठीक है, और फोर पार्ट्स होने चाहिए उस रेक्टेंगल के, ठीक है, इस तरीके से। तो अब नेक्स्ट है हमारा four colour each share with different colours. अब देखा होगा ना आपको, आपने जब जब मैंने वीडियो बनाई थी तो इसी चैप्टर की, तो उसमें क्या था, रजनी के फादर उसके लिए क्या लाए थे, एक केक लाए थे, और रजनी ने क्या किया था, फोर इक्वल पार्ट्स में उसको डिवाइड कर दिया था। तो इस तरीके से ये हमने उसका, ये केक है उसका, उसको फोर पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो इसमें क्या कह रहे हैं ये कि आपको क्या करना है, हर पार्ट को अलग अलग कलर से आपको कलर करना है। तो हमने भी कर रखा है ना, ये इसमें अलग कलर है, इसमें अलग, इसमें अलग, इसमें अलग, तो फोर पार्ट्स किए थे उसने, तो हमने क्या कर दिया इसमें सब में अलग अलग कलर कर दिया। ऐसे आपको भी करना है। How much do each get, तो कितना कितना मिला एक पर्सन को, तो क्या लिखा है हमने, each person gets one, one of four of the cake. तो कितना मिला, वन फोर्थ क्वार्टर जिसको हम बोलते हैं, ठीक हो गया, वो मिला एक पर्सन को, ठीक हो गया, इस तरीके से। सिक्स वाला है mother give her share of cake to Rajni, now colour the total part that Rajni will get. अब आपको जब मैंने चैप्टर पढ़ाया था तो बताया था ना कि रजनी की मदर ने क्या किया, अपना वाला जो उनका अपना जो केक था उन्होंने अपना जो उसको उनको मिला था, उन्होंने क्या किया था, वो रजनी को दे दिया था। तो रजनी के पास पहले तो ये था, तो उसकी मदर ने भी उसको दे दिया, तो उसके पास क्या हो गया, पूरा ये हो गया। तो हमने उसमें क्या कर दिया, इस तरीके से कलर कर दिया है। That Rajni will get, तो रजनी के पास कितना आ गया, हाफ, यानी कि one, one by two part. तो कितना आ गया उसके पास, ये पूरा हमारा एक है, और अगर हम इसको बीच से आधा कर देते तो क्या हो जाता है, हाफ। तो हाफ वाला ये हुआ, हाफ वाला ये हुआ, तो उसके पास पूरा एक हाफ आ गया है, ठीक हो गया इस तरीके से। Out of four parts Rajni will get, तो आप फोर में से रजनी के पास कितना पार्ट्स आ गए, फोर पार्ट्स किए थे ना उसने, तो उसके पास आ गए टू पार्ट्स, तो आप यहाँ पे लिखेंगे two, which is equal to half of the cake. अब वो क्या है, जो केक है उसका हाफ का क्या है, हाफ हो गया, तो दोनों तरफ से क्या हो गए, इक्वल इक्वल, इस तरह के भी इस तरह के भी, तो उसके पास हाफ आ गया है, तो दोनों क्या हो गए, मतलब हाफ हाफ हुआ, तो क्या हो गया उसका केक का आधा उसके पास आ गया है, ठीक हो गया इस तरीके से। So she can write it as two by four और वन बाई टू, इस तरीके से भी लिख सकते हैं कि क्या कह सकते हैं हम कि उसके पास कितना आ गया था, वन टू भी कह सकते हैं, टू बाई फोर भी कह सकते हैं, और क्या कह सकते हैं इसको, हाफ, ये एक हाफ पूरा आ गया ना उसके पास, तो इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। How much of the cake do Rajni and Raju together get, अब जितना रजनी और उसके भाई के पास, जो उसका ब्रदर था राजू, उनके पास आया है, उसको क्या करना है हमें? कलर करना है। तो रजनी के पास क्या था? रजनी के पास फ़र्स्ट ये था तो उसकी मदर ने भी दे दिया तो उसके पास पूरा हाफ़ आ गया था तो ठीक हो गया। और उसके भाई को क्या मिला था? ये, और ये उसके फादर का पार्ट था। तो हमने क्या करना है? उसके भाई और रजनी को जो पार्ट मिला उसमें कलर करना है तो हम क्या कर देंगे? इस हिस्से में कलर कर देंगे। ठीक हो गया? तो all together they get three parts of out of four. तो क्या हो गया? फोर पार्ट्स में से थ्री पार्ट्स को हमें क्या करना है? इस तरीके से कलर कर देना है। So we can write it as three three of four. तो थ्री बाई फोर इस तरीके से भी लिख सकते हैं। तो हम इसको क्या लिखेंगे? Three by four, one two three, और ये फोर जो उसके उनका था तो फोर क्या किए थे उन्होंने? बराबर इक्वल पार्ट्स किए थे केक के, तो फोर तो वो हो गया, ठीक हो गया। और कितने में कलर किया हमने? थ्री में, वन टू थ्री पार्ट्स में, तो हम इसको क्या लिखेंगे? थ्री बाई फोर इस तरीके से, ठीक हो गया। तो I hope आपको ये समझ में आ गया हो। इसी तरीके से आपको इसको कलर करना है, आप करें इसे और समझें। और इस तरीके से रेक्टेंगल के जो शेप वगैरह करने थे, ये अगर आपको डिफरेंट और अलग से वे आते हैं तो आपको करना है, बट क्या करना है वो सारे इक्वल होने चाहिए। ठीक हो गया, thank you.